उच्च शिक्षा ग्रहण करें, जिज्ञासा का समाधान करें। नमस्ते बच्चों, मैं sugna। आज की वीडियो में हम टेंथ की हिंदी पुस्तक के क्षितिज भाग दो के लेसन लखनवी अंदाज के लेखक यशपाल का जीवन परिचय पढ़ेंगे। टेंथ की परीक्षा में छः मार्क्स का लेखक परिचय आता है, तो हम इस तरह से पाँच पॉइंट में लेखक परिचय का अध्ययन करेंगे। जीवन परिचय, रचनाएँ, सम्मान, भाषा शैली और साहित्यिक विशेषताएँ। सबसे पहले हम करेंगे उनका जीवन परिचय। यशपाल का जन्म 3 दिसंबर 1903 को फिरोजपुर में हुआ। उनके पूर्वज कांगड़ा जिले के निवासी थे और उनके पिता हीरालाल को विरासत के रूप में दो चार सौ गज एक कच्चा मकान, यानी कि वो उनका जो परिवार था वो गरीब था और उनकी आरंभिक शिक्षा स्थानीय स्कूल में हुई और जो उच्च शिक्षा बीए की थी वो लाहौर में हुई। उनकी माँ प्रेमा देवी एक अनाथालय में अध्यापिका थी और आर्य समाज की समर्थक थी। इसी कारण वो अपने पुत्र यशपाल को आर्य समाज का तेजस्वी प्रचारक बनाना चाहती थी और शिक्षार्थ यानी शिक्षा ग्रहण करने के लिए उन्होंने यशपाल को गुरुकुल कांगड़ी भेज दिया था। गुरुकुल के वातावरण में बालक यशपाल के मन में विदेशी शासन के प्रति विरोध की भावना भर गई थी। एक कारण तो ये था कि उस समय अंग्रेजों का शासन था, अंग्रेजी सरकार भारतीयों पर अत्याचार कर रही थी और दूसरा कारण ये था कि गुरुकुल कांगड़ी जैसे विद्यालयों में भारतीय गौरवगान की, भारतीय धरोहर की, भारतीय संस्कृति की शिक्षा वहाँ दी जाती थी। तो जो देशभक्ति का बीज था वो वहीं उनके मन में अंकुरित हो गया था। लेकिन स्वास्थ्य बिगड़ने के कारण उनको गुरुकुल कांगड़ी छोड़ना पड़ा और फिर वो आगे की पढ़ाई करने के लिए लाहौर चले गए। लेकिन लाहौर के अंदर भी उनका सामना शहीद भगत सिंह और सुखदेव जैसे भगत देशभक्तों से हो गया था और उनके संपर्क में आने के कारण वो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए एकजुट हो गए थे और क्रांतिकारी गतिविधियों में लग गए थे। 26 दिसंबर 1976 को उनका निधन हो गया। यशपाल की प्रमुख रचनाएँ। यशपाल एक महान कहानीकार, निबंधकार और उपन्यासकार थे। उन्होंने 200 से अधिक कहानियाँ लिखी। देशद्रोही, पार्टी कामरेड, दादा कामरेड, झूठा सच तथा तेरी मेरी उसकी बात सभी उनके मुख्य मुख्य उपन्यास हैं। और ज्ञानदान, ट्रक का तूफान, पिंजड़े की उड़ान, फूलों का कुर्ता, उत्तराधिकारी ये मुख्य कहानी संग्रह हैं। और सिंहावलोकन इनकी आत्मकथा है। तेरी मेरी उसकी बात पर यशपाल को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। साहित्य अकादमी पुरस्कार 1955 से प्रत्येक वर्ष भारतीय भाषाओं की श्रेष्ठ कृतियों के लिए दिया जाता है, जिसमें एक ताम्रपत्र, वह नगद राशि दी जाती है। और आगे और पुरस्कार उनको मिले थे देव पुरस्कार, जो 1955 को उनको मिला था, यह भी हिंदी साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार 1970 को मिला। मंगला प्रसाद पारितोषिक उन्नीस सौ इकहत्तर में उनको पुरस्कार मिला था। यह पुरस्कार मंगला प्रसाद के परिवार के द्वारा प्रयाग साहित्यकार सम्मेलन में दिया जाता है। पद्म भूषण, जो हम सभी को पता है कि यह तीसरा भारतीय सर्वोच्च पुरस्कार होता है। सबसे पहला भारत रत्न, दूसरा पद्म विभूषण, तीसरा पद्म भूषण और चौथा पद्म श्री। साहित्य अकादमी पुरस्कार मैंने पहले भी बता दिया था। उनकी भाषा शैली, यशपाल भाषा में विश्वास नहीं रखते थे। उनका मानना था कि सुंदर भाषा केवल मन की संतुष्टि दे सकती है और जो भाव होते हैं वो पाठक की गहराई तक पहुँचते हैं, मन की गहराई तक पहुँचते हैं। इसलिए उनकी भाषा सरल, सहज, स्वाभाविक भाषा थी। भावपूर्ण, प्रवाह में चित्रात्मक और वर्णनात्मक शैली उनकी प्रधान थी। तत्सम उर्दू के साथ खड़ी बोली में वो लिखते थे। साहित्यिक विशेषताएं, साम्यवादी विचारधारा। सन 1936 के बाद उनकी रुचि साम्यवादी विचारधारा में बढ़ी और अपनी विप्लव नामक पत्रिका के द्वारा इस विचारधारा का निरंतर प्रचार प्रसार किया। उनकी विचारधारा मार्क्सवादी विचारधारा थी। वो समानता का रूप भारत के अंदर देखना चाहते थे। इसी कारण उनकी रचनाओं के अंदर साम्यवादी विचारधारा के दर्शन हमें मिलते हैं। और साम्यवादी विचारधारा केवल उनकी लेखनी के रूप में ही नहीं रही, उन्होंने इस विचारधारा का प्रचार प्रसार लखनऊ के अंदर जो उनकी पत्रिका विप्लव थी, इनके अंदर उन्होंने अपना जो प्रचार प्रसार था पूरी लगन के साथ किया था। क्रांतिकारी विचारधारा, ये क्रांतिकारी होने के कारण उनकी विचारधारा क्रांतिकारी विचारधारा थी और ये हम उनकी रचनाओं में देख सकते हैं। व्यंग्यात्मकता, यशपाल की रचनाओं में सामंती वर्ग शोषण करने वालों पर तथा प्रगति की बाधा बनी रूढ़िवादी परंपराओं पर, कुरीतियों पर, बुरी प्रथाओं पर उनका व्यंग्य साफ दिखाई देता है। समाजवाद का यथार्थ चित्रण, उनके साहित्य में समाज का सच्चा चित्रण देखने को मिलता है। उनका मानना था कि एक मजबूत समाज ही मजबूत देश बना सकता है। इस प्रकार से पूरा लेखक परिचय याद करोगे और साहित्यिक विशेषताएं लिखोगे। धन्यवाद।